सब्सक्राइब करता हूँ आपके माध्यम्षे में भारत सरकार के खाद देवम आपूर्टी मंत्री जी का ध्यान मध्यप्रदेश के साथ साथ उत्तर भारत के सभी राज्जों में जहां आटा मिले हैं फ्लोर मिले हैं वो बंद होने की कगार पर आगई है उस तरफ ध्यानाकर्श कराना चाहता हूँ मध्यप्रदेश, हरियाना, उत्तर प्रदेश, पंजाब, चंडीगर, राजस्थान और उत्तराखन ये वो राज्जे हैं जहां सरवाधिक केहूं का उत्पादल होता है और इन्ही राज्जों में सरवाधिक फ्लोर मिल लगी हुई बड़ी शंख्या में लोगों ने बैंक से लोन लेकर के इनको लगाया है अभी भारत सरकार का खाद मंत्राले ने एक निर्णे लेने का काम सुरू किया है कि हम अब पूरे देश के सभी राज्जों को 1170 रुपे प्रति कुंटल के हिसाब से गेहूं बेचेंगे इससे होगा है कि जो राज्ज गेहूं की उत्पादक राज्ज हैं जहां सरवाधिक फ्लोर मिल लगी हैं उनको पहले रियायत दर पर गेहूं मिलता था और उससे वो आटा बना करके और मार्केट को देते थे अब जब ये फ्लेट रेट हो जाएगा तो ये उन राज्जों के लिए तो ठीक है जहां पर गेहूं का उत्पादन नहीं हो रहा लेकिन जो राज्ज गेहूं के उत्पादन का काम कर रहे हैं अगर इन छोटे उत्पादोगों को हम रियायती दर पर अगर गेहूं उत्पादन नहीं कराएंगे इसलिए उनका भारी नुक्सान होगा मुझे एक एस्सोसियेशन मंत्रप्रदेश का फ्लोर मिल का मिला था और उन लोगों ने कहा कि साहब अगर इस पर भारत सरकार पुनर विचार नहीं करेगी तो हम लोगों का करोड़ों रुपए का कर्द से लेकर के जो हम लोगों ने इस तुद्दोग को लगाया है वो बंद हो जाएगा मेरी आपके मादम से भारत सरकार से अपील है कि इस रिड़ने पर पुनर विचार करे और रियायती दर पर ऐसे फ्लोर मिलोगों को गेहूं अपलब्द कराने का काम करे मैं आपका पुनर धन्यवाद करता हूँ